दिवी अहलिया की नगरे इंदा और प्रदेश की आर्थिक राज़ानी के साथ ही धार्मिक नकरी भी है यहाँ पर अनेक जन नेताओं द्वारा धार्मिक आय जनू की माध्यम से आम जन मानस को दूर सुदूर क्षेतर की यात्राई करवाई जाती है और पूर्व पार्षड राजेंदर जैसवाल त्वारा पिष्टे नौ वर्षो से लागाता है इन दौर से हरीद्वार्त की यातरा व्रद जनू को कराये जाती है कॉंग्रिस नेता राजेंदर जैस्वाल ने बताया कि सवर्ष साधी वसीय यात्रा 22 सितंबर को हरिद्वार के लिए प्रस्थान करेगी यात्रा का शुभारंब पूर्वपाशर श्री जैस्वाल के महावर निगर इस्तेते निवास से होगा ततपशात यात्रा दिवी अनपुन्ना के दरबार अनपुन्ना मंदर तक जाएगी श्री जैस्वाल ने बताए कि उनका यहाँ प्रयास रहता है कि पचास वर्ष से अधिक उम्रे की मात्रशक्ति जो की अपनी खर्चे से हरिद्वार तक नहीं जा सकती उन्हें अधिक से अधिक संख्या में हरिद्वार ले जाकर गंगा इस्नान कराकर पुन्य लाप्ति ला करेंगे जिसकी तैयारिये शुरू की गई है कहां से निकनलने वाली मतलब कहां इंदोर में इसका शुबारम होगा और कितने लोगों को आप यात्रा में लेके जाने वाले और किसकी इस्वनति में यात्रा निकाली जाती है मा अन्नुपुन्डा की जाय हो हर अरगंगे मैं राजेंद्र जायसवाल पूरुपारसत में इंदोर से हरिद्वार निसुल्क यात्रा विगत दस वर्सों से ले जा रहा हूं मैं ये यात्रा अपने माता पिता के स्वनति में ले जाता हूं और इसमें बहुत ही निर्धन लोग यात्रा में जाते हैं जो कि कभी वहाँ नहीं जा पाते हैं उनको में ले जाता हूं उसमें 50 वर्ष से उपर की ज्यादा की आयू वाली महिलाओं को ले जाते हैं जो की भोती निर्दन रहती हैं जो मैं समझता हूँ कि ओंकारे सवरोर आसपास भी नहीं जा पाती है उनको माता जी के आसिरवाद से अपन हरिद्वार ले जाते हैं और यह यात्रा विगत दस वर्ष से दसवा वर्ष से इसको और इसमें 800-900 लोग के करीब जाते हैं इंदोर देरादून ट्रेन जो चलती है उसमें कुछ सम डब्बे वो रिजर्वेशन करवा लेते हैं और बाकी लोकल डब्बे रहते हैं तो बहुत अच्छा लगता है यह यात्रा साथ दिनों की रहती है संड़े को हम यहां से निकलते हैं और शटड़े को वापस आते हैं इस तारिक को जो यात्रा का शुबारम कहां से होने वाला है यह हमारे निवासिस्तान 334 महावा नगर से शुबा यात्रा चालू होगी और अनकुणा बंदिर में माता जी के दर्शन करके हम लोग बस दुआरा रेल्वे स्टेशन पहुचेंगे और रेल्वे स्टेशन से इ माता जी का खूब असिम करपा रेती है बहुत अच्छा लोग घुमते फिरते हैं और बड़ी मज़ा आता है बड़ा आनंद आता है उसमें